हाई गाईस वेलकम टू माई ने ब्लोग वीडियो सो गाईस मैं आया था भाजी तोड़ने लेकिन भाजी नहीं मिल पाया पक्री भाजी जो कि वहाँ पे है दूर से ही मैं देखके अब लोट गया हूं इस समय ना पक्री भाजी खाने में बहुत ही टैस्टी लगता है एका द पीछी देख सकता है यह चूला का पेड़े पहले के जमाने के लड़के को सड़ा के और इसके कलर निकालते थे मतलब की फाग में खेलने के लिए रंग उनको लेना नहीं पड़ता था तो इसी के रंग विलोग बना लेते थे और आजकाल हम लोग ना इसके रंग वंग कहा बनाएंगे हम लोग बाजार से खरीद के ले आते हैं यह आम का पेड़े बहुत ही यहां पे छाया है बहुत ही सुन्दर लगता है देखने में इसके छाया गाइस मैं अब घर लोट गया हूं चलिए अब चलते हैं धीरे धीरे आराम से पहुंचने ही वाला हूं थोड़ी के लिए बनवाया था लेकिन यहां तो कोई उपयोग ही नहीं होता पूरा टूट फूट हो गया है ना पानी आता ना कुछ आता इस मैं रोड में पहुंच गया हूं और यहां पे देख सकते हैं जो कि फूल बहुत सारे गिरे हैं उपर से हम हैर का फूल है यह फूलेगा औ और अब फारेगा और वहां पे देख सकते हैं स्टैन बोट में मुड की ग्यारा किलोमीटर इधर पे है आंगे इसमें अंगले बार आंगा चार पात दिना बाद तो मैं आप लोगों को भाजी दिखाऊंगा मैं अपने खेत के गली के तरप से मैं आ गया हूं वहां पे दे और कुछ हो गये हैं ऐसा लगता है लेकिन अब यह नहीं कटेगा और मैं पहुंच गया हमारे डैम्प के ओर यहां पे हम लोग नहाते हैं यहां से पूरा पानी जो कि भाग जाता है इधर पे यहां तो पूरा फूट गया है तो यहां से खाली हो जाता है इसको बंद कर दि देना नहाते हैं गाइस अब मैं पहुंच नहीं वाला हूं थोड़ा दूर है घर और आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं ज्यादा लंबी हो जाएगा क्योंकि चार-पांच मैट के मेरों को नहीं बनाना है दो से तीन मैट तक के वीडियो बनाना है तब तक के लिए बाइब